हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बची हुई रोटी का लाजवाब हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम लेंगे दो उबले हुए आलू। आलू को कद्दूकस पे ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो आलू को हाथों से मैश कर सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करने से फिलिंग बढ़िया बनेगा। इसके बाद हम लेंगे बारीक कटा हुआ एक प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीन से चार लहसुन की कलियाँ जिसे हमने बारीक काट लिया है।
है।
गैस के ऊपर हम रखेंगे कढ़ाई और कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाए उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, कटा हुआ लहसुन और मिर्च। तीन से चार मिनट बाद इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाए इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच हरा मटर। मटर को तीन से चार मिनट तक भून लेंगे जिससे कि ये कच्चा ना रहे। और अब इसमें डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ आलू, एक गाजर जिसे हमने कद्दूकस कर लिया था, आधा छोटा चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन जिसे हमने हथेली पर क्रश कर लिया था। अजवाइन को हथेली पर क्रश करके डालने से इसकी खुशबू तो अच्छी आती ही है, साथ में अजवाइन पेट के लिए बढ़िया होता है। अब इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ। सौंफ डालने से इसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे जिससे कि सभी सब्जियां आपस में मिक्स हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिलिंग रेडी हो चुका है और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
सुबह
रोटी बनाते समय मेरे पास ये बड़ी सी आटे की लोई बच गई थी। रोटी का इस्तेमाल इसमें कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। और यहाँ पर हमने चकले पर लगा दिया थोड़ा सा सूखा आटा और अब इसकी हम एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे। रोटी बनाने के बाद हम एक बाउल लेंगे और इसे काट लेंगे। इस तरह से काटने से ये जल्दी बन जाता है। साइड से हम आटा निकाल लेंगे और इसका इस्तेमाल हम दोबारा से करेंगे। गैस के ऊपर हम रखेंगे तवा और इन रोटियों को हम सेक लेंगे। रोटियों को हम दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा सेकेंगे, ज़्यादा नहीं सेकना है। सभी रोटियों को हमने सेक लिया है और इसके ऊपर हम लगा देंगे टोमेटो सॉस। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो हरे धनिए की चटनी भी लगा सकते हैं। इसके बाद हम हाफ साइड में रख देंगे फिलिंग को और इसके ऊपर हम डाल देंगे ग्रेट किया हुआ चीज़। आप पनीर को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर आप इसे सिंपल भी बना सकते हैं। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। को हम इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे। इसी तरह से हम बची हुई रोटी का भी इस्तेमाल कर लेंगे। उसके ऊपर लगाएंगे आधा छोटा चम्मच सॉस। सॉस को रोटी के ऊपर चारों तरफ अच्छी तरह से फैला देंगे। रोटी के आधे साइड में फिलिंग को लगा देंगे और उसके ऊपर डाल देंगे ग्रेट किया हुआ चीज और इसे फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बची हुई रोटी से कितना बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। गैस के ऊपर हम रखेंगे तवा और उसमें लगा देंगे बटर और एक एक करके हम सभी को इसके ऊपर रख देंगे और दोनों साइड पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
इसी तरह से हम रोटी को भी दोनों तरफ़ बटर लगाकर सेक लेंगे। अब इसे मैं सर्व करके दिखा देती हूँ। जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन हो, शाम की चाय हो या फिर बच्चों को कुछ खाने का मन हो तो आप इसे बची हुई रोटी से झटपट बना सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए टेस्टी और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।